जी वन क्लास, आज हम पढ़ेंगे अपना यूनिट नंबर टू जी एस का द सेंसेस। सेंसेस अल्लाह ताला ने हमें कितनी दी हैं। देखिए वन क्लास जैसे इधर है people who can not see are called blind. जो पीपल, जो लोग नहीं देख सकते वो क्या कहलाते हैं? Blind. They need our support, उन्हें हमारी सपोर्ट की ज़रूरत होती है चलने के लिए, काम करने के लिए। इसी तरह हमें अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों का हमेशा शुक्र अदा करना चाहिए। देखें अल्लाह ताला ने हमें कौन सी सेंसेस दी हैं। We live in a colourful world, colourful and beautiful world. हम एक कलरफुल और ब्यूटीफुल वर्ल्ड में रहते हैं। Allah gave us five senses, five senses दी हैं with five special body parts to explore the world around us. These special body parts are called sense organs. ये जो स्पेशल फाइव बॉडी पार्ट्स हैं वो कहलाते हैं सेंस ऑर्गन्स। कौन से हैं आप नीचे इनकी पिक्स देखें। हैंड जो टच करने और फील करने के लिए यूज़ होता है। ईयर्स उसकी क्या सेंस है? हेयर करने की। आई उसकी सेंस है सी करने की, देखने की। टंग उसकी सेंस है टेस्ट करने की। अब इधर देखें ये क्या है? नोज। नोज की सेंस है स्मेल करने की। पेज नंबर हमारा फाइव था, इसकी आपने कंप्लीट रीडिंग करनी है। अब नेक्स्ट पेज देखें, page number six. Page number six पे देखें वन क्लास, our senses, जो हमारी फाइव सेंसेस हैं, seeing, hearing, smelling, tasting and touching. ये क्या है? टंग। टंग की सेंस क्या है? टेस्ट करने के लिए। टंग पे हमारे टेस्ट बड्स होते हैं जिनसे हमें टेस्ट फील होता है कि कौन सी चीज़ का कैसा टेस्ट है। जैसे ये टेस्ट जो है बेसिकली फोर टाइप्स के होते हैं, स्वीट, सॉर, बिटर और सॉल्टी। मतलब स्वीट मीठा होते हैं, सॉर कड़वा, या सॉर जो है वो हमें खट्टा फील होता है, बिटर कड़वा और सॉल्टी नमकीन। आई, आई की सेंस क्या है? आई टू सी, देखने के लिए यूज़ होती हैं। इससे हमें पता चलता है कि जो ऑब्जेक्ट हम देख रहे हैं उसका साइज़ क्या है, शेप क्या है एंड कलर, उस ऑब्जेक्ट का कलर क्या है। और इसी तरह वन क्लास जैसे हमारे टेस्ट बड्स जो हैं वो हमारे टंग पे होते हैं। सम इंसेक्ट्स, कुछ इंसेक्ट्स हैं जिनके टेस्ट बड जो हैं वो उनके फीट पे होते हैं। जब वो चलते हैं ज़मीन पे रेंगते हैं तो उन्हें फीट पे कोई चीज़ लगती है तो उन्हें फील होता है कि इस चीज़ का टेस्ट कैसा है। अब नेक्स्ट पेज पे देखें, पेज नंबर सेवन, उस पर उन्होंने हमें ईयर दिया। ईयर की सेंस क्या है? हेयर करना। हेयर करने से हमें पता चलता है जैसे ये बर्ड है, इसका साउंड क्या है? सॉफ्ट होगा। और ये बर्ड जो है वो सिंग कर रहा है ज़ोर से, माइक में सिंग कर रहा है तो उसका साउंड क्या होगा? लाउड होगा। हमें साउंड का पता चलता है कि वो लाउड है या सॉफ्ट है। नोज से हमें स्मेल करते हैं, नोज से स्मेल करने से हमें पता चलता है कि उस चीज़ की स्मेल जो है वो प्लेजेंट है, अच्छी लगने वाली है या अनप्लेजेंट है, नहीं अच्छी लगने वाली है। इसी तरह नीचे हाथ दिया हुआ है, हैंड, हैंड से स्किन से हम क्या करते हैं? फील और टच, फील और टच करते हैं। इससे हमें पता चलता है जो चीज़ हम टच कर रहे हैं वो हॉट और कूल, ठंडी या गर्म है, स्मूथ एंड रफ कैसी है, उसकी स्किन कैसी है, स्मूथ है या रफ है।
नेक्स्ट पेज पे आप देखें वन क्लास, इसी ये आपने यूनिट टू की रीडिंग अच्छे से पूरी करनी है ताकि आप एक्टिविटीज़ फिल कर सकें। नेक्स्ट पेज पे देखें एट पे choose from the words related to each sense and answer. Senses दी हुई हैं taste, touch, hearing, sight, smell, और दूसरी साइड पे उनके बारे में बताया हुआ है। टेस्ट फोर होते हैं, स्वीट्स और बिटर, सॉल्टी। टच करने से स्मूथ और रफ का डिफरेंस पता चलता है। हेयरिंग सुनने से हमें सॉफ्ट और लाउड साउंड का पता चलता है। साइट देखने से हमें कलरफुल और ब्राइट थिंग्स का पता चलता है। स्मेल, स्मेल करने से प्लेजेंट और अनप्लेजेंट स्मेल का पता चलता है। नीचे ये एक्टिविटी फिल की हुई है, इसी तरीके से आपने ये एक्टिविटी फिल कर लेनी है। अब नेक्स्ट पेज पे देखें, पेज नंबर है हमारा नाइन। पेज नाइन पे हमें एक्टिविटी दी हुई है, choose the correct sense from the word bank, touch, taste, hear, smell, sight. आपने पिक्चर देखनी है और उसके अकॉर्डिंग जो सेंस आएगी वहाँ पे उसका नेम लिख देना है। जैसे बॉय खाना खा रहा है, टेस्ट कर रहा है, गर्ल फ्लावर को स्मेल कर रही है, ये गर्ल हेयर कर रही है, इस गर्ल ने टेडी बियर पकड़ा उसको टच कर रही है, और ये जो बॉय है वो टीवी देख रहा है, इट्स मीन वो साइट कर रहा है। ये हमारा लेसन नंबर टू जी एस का। अब हम इसके आंसर क्वेश्चंस देखेंगे। आंसर क्वेश्चंस देखें वन क्लास, इसका यूनिट टॉपिक है unit number two. First question है, a rose has a sweet smell. Rose की स्वीट स्मेल है, how would you know that? आप कैसे आपको पता चलेगा? आंसर है बाय स्मेल, स्मेल करने से पता चलेगा। ओके, क्वेश्चन नंबर टू है, how would you know if some fruit is sweet और सॉर? कैसे पता चलेगा हमें कि कुछ फ्रूट जो है वो मीठे होते हैं, सॉर या खट्टे होते हैं? बा आंसर है हमारा बाय टेस्ट, टेस्ट करने से पता चलेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, which sense organ will you use to listen to a whisper? Sense नहीं पूछी इसमें उन्होंने, हमें सेंस ऑर्गन पूछा है कि कौन सा सेंस ऑर्गन मतलब कौन सा पार्ट हम यूज़ करेंगे लिसन करने के लिए। आंसर देखें वन क्लास, इसका आंसर है ईयर्स, ईयर से हम लिसन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, which sense organ do you use to know that the grass is green? Grass जो है वो ग्रीन है, कौन किस सेंस ऑर्गन से हमें ये पता चलेगा? आंसर है आईज। क्वेश्चन नंबर फाइव है, there is the glass of milk on the table. Table पे मिल्क का, का ग्लास है। How would you know if it is hot और कोल्ड? आपको कैसे पता चलेगा कि वो हॉट गर्म है या कोल्ड ठंडा है? आंसर है बाय टच, टच करने से हमें पता चलेगा। एक्टिविटीज़ हमारी यूनिट टू की मुकम्मल हो गई हैं, आपने इनको अच्छे से लर्न कर लेना है। ओके।